हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल वंदनाराय होमेकर फ्रेंट्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि हम सिंपल पिकको और तार वाला पिकको कैसे करते हैं तार वाला पिकको करने से हमारी ड्रेस में बहुत ही प्यारा लुक आ जाता है और ये करना बहुत ही आसान होता है और फ्रेंट्स, अगर आप लोगों को मेरी बनाई हुई ड्रेसेज पसंद आती हैं तो मेरी सभी ड्रेसेज मीशो एपर अविलेबल हैं आप मीशो एपर जाईए और राइब यह सर्च करिए तो मेरे बनाए हुए सभी प्रोड़क्ट शो हो जाएंगे और आप उसमें से अपना मन पसंद कोई भी प्रोड़क्ट अपने लिए ऑनलाइन ओर कर सकती हैं और फ्रेंड्स आप लोग मीशो पर मुझे फॉलो भी कर सकते हैं जिससे मैं जब भी कोई नई ड्रेस अप्लोड करूँ उसका लिंक तुरंट आपको मिल जाए और आप उस ड्रेस को अपने लिए ऑनलाइन ओर कर सकें तो फिर चलिए हम पिको करना शुरू करते हैं तो पिको करने के लिए सबसे पहले हम इसका ये फुट चेंज कर लेंगे तो ये आप देख सकते हैं ये इससे सिलाई की जाती है और इसकी जगह हम ये वाला फुट लगाएंगे ये पिकको वाला फुट है इससे पिकको होती है ये हो गया और इस सेलेक्टर को हम ये ए पर रहता है ए पर सिलाई होती है इसको हम ऐसे घुमा कर ये आप देख सकते हैं C पर एड़ेस्ट कर देंगे C पर पिकको होता है और इसकी लेंथ हम इस टाइप से 2 और 3 के बीच में से दबा लेंगे ये आप देख सकते हैं और बस कपड़े को हम एक तरफ से थोड़ा से ऐसा उठा लेंगे ऐसे और बस फिर हम इस टाइप से पिकको करते जाएंगे ये आप देख सकते हैं ये इस टाइप से सिंपल वाला पिकको होता है और ये आप देख सकते हैं ये कितना प्यारा पिक्को हमारा हो जा रहा है अब मैं आपको तार वाला पिक्को करने बताऊंगी तो उसके लिए हमको इस तार की जरूरत होती है यह आप देख सकते हैं यह यह किसी भी सिलाई की शॉप पे हमको आसानी से अविलेबल हो जाती है तो फ्रेंड्स मेरे चनल को सब्सक्र कर लेंगे इस टाइप से यह हो गया और अब इससे मैं आपको पिक्को करने बताऊंगी तो यह दूपट्टा मैंने बनाया है इस दूपट्टे पर मैं तार वाला पिक्को करके आपको बताती हूँ तो तार को हम इस कपड़े में ऐसे रखेंगे ये आप देख सकते हैं और इसको हलका से ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर हम इसको इसमें इस टाइप से ये आप देख सकते हैं ऐसे दबा लेंगे और फिर हम इसको ऐसे पिक्को करना शुरू करेंगे और हमको तार नहीं खीचना है, बस इस कपड़े को हम हलका सापनी ओर खीचैंगे और इस टाइप से हम पिको करते जाएंगे यह देखिए, यह बहुत आसान होता है, तार को ऐसे मैंने किया और इस कपड़े को इसके उपर हलका साफोल्ड करके बस इस टाइप से हमको करना है और हमारा पिक्को होता जाएगा तो इस टाइप से ये आप देख सकते हैं ये पिक्को कितना अच्छा होते जा रहा है तो फ्रेंट्स आप लोग देख सकते हैं कि ये दुपट्टा पिक्को हो जाने के बाद कितना प्यारा लग रहा है तार वाला पिकको कर देने से इस दुपटे में एक लहर सी आ गई है और friends अगर आप लोग चाहें तो इस लहंगे चोली और इस खुबसूरत से लटकन को बनाने की भी पूरी वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकती हैं और अपने लिए एक डिजाइनर लहंगा बना सकती है और friends अगर आप इस लहंगे को खरीदना चाहें तो ये मीशो पर अभी लेबल है आप मीशो एपर जाईए और राइब या सर्च करिए तो मेरे सभी प्रोड़क्ट शो हो जाएंगे और आप उसमें से अपना कोई भी मनपसंद प्रोड़क्ट अपने लिए ओनलाइन ओर कर सकती है और फ्रेंड्स अगर आप लोगों को मेरी पिक को करने की वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और अगर आप लोग चाहें तो मुझे फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं मैंने लिंक डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दे दिया है तो फिर मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई